जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं कर्क राशि के जातक मई के महीने में क्या विशेष उपाय करें। उपाय करने से एक विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। गोचर में जो हमारे ग्रह कमजोर हो रहे होते हैं उनका नकारात्मक प्रभाव नहीं आता, ग्रह आपके बलवान होते हैं और समय आपका बलवान हो जाता है। कौन-कौन जातक इस अंक में बताए गए उपाय कर सकता है? जिन जातकों की जन्म से ही कर्क कैंसर राशि है, जिन जातकों का जन्म से ही यानी कि कर्क लगन है, कई बार हम नाम के आधार पर भी अपनी राशि को कर्क समझ लेते हैं, तो वो भी ये उपाय कर सकते हैं। और साथ में हम कुछ ऐसी तारीखें बताएंगे जिन तारीखों में आपको थोड़ा सावधानी से काम लेना है, उन तारीखों में किसी से वाद विवाद नहीं करना है। विशेष उपाय भी इस अंक में हम आपको बताएंगे जिन्हें करने से आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आइए बात करते हैं आपकी राशि के बारे में। आपकी राशि अपने आप में काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बड़ी राशि है, दयालु हृदय के आप व्यक्ति हैं और भविष्य का चिंतन बहुत अच्छे से आप लोग करना जानते हैं। लेकिन कई बार कुछ छोटी-छोटी बातों में जीवन उलझ कर के रह जाता है। कई बार आपके हृदय की जो सच्चाई है वो तो है, लेकिन उसको कोई समझने का प्रयास नहीं करता। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जीवन के उतार चढ़ाव, कटु अनुभव आप अपने जीवन में लेकर के आगे बढ़ते हैं। कुछ समय ऐसा है मई के महीने का जिनमें आपको थोड़ा सा सावधान रख रहना है, जैसे पेट से संबंधित कोई बीमारी या बहुत ज़्यादा गैस बनना, ये समस्या मई के माह में आपको तंग कर सकती है। यात्रा के दौरान कोई तकलीफ़ हो सकती है, इसलिए यदि यात्रा करनी है तो मई के माह में अकेले ना करें, साथ में कोई रहे और जो भी आप मेडिसिन वगैरह अपनी रेगुलर बेस पे लेते हैं वो अपने संग रखें। यानी कि मई का माह सावधानी का महीना है, थोड़ा अपना साथ अपना ख्याल रखें, ध्यान रखें। किसी कमज़ोर व्यक्ति से भी आपकी अनबन हो सकती है और उस व्यक्ति से आपका अपमान हो सकता है। कमज़ोर इन द सेंस, कई बार हम किसी व्यक्ति को अपने से बहुत कमज़ोर समझते हैं, हम समझते हैं चाहे वो ना हो, है ना, हर व्यक्ति अपने से दूसरे व्यक्ति को कमज़ोर समझता, तो कई बार वो कमज़ोर व्यक्ति ही बड़ा अपमान कर जाता। तो आप ध्यान रखें, हर विवाद से मई के माह में आप बचने का प्रयास रखें। आपके कार्य क्षेत्र में, आपकी जॉब में एक अच्छा सुधार मई के महीने में देखने को मिल सकता है। तारीखें नोट करें जिन तारीखों में सावधान रहना है।
तीन मई, चार, ग्यारह, बारह, इक्कीस, बाईस, तीस और इकतीस मई, इन तारीखों में किसी से फालतू में वाद विवाद न करें। अब आइए हम कुछ उपाय की बात करते हैं, वो आप नोट कीजिएगा। उपाय में यदि आपके पास कोई चांदी का टुकड़ा हो, चांदी का सिक्का हो, घर में या मोती हो, मोती या चांदी कुछ भी एक चीज़ हो, सफ़ेद कपड़े में लपेट करके या कागज़ में लपेट करके आप उसे सोमवार के दिन अपनी जेब में रखें और जेब में रखने के साथ साथ चलते फिरते उठते बैठते ओम चंद्राय नमः, ओम चंद्राय नमः या नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय जब भी याद आ जाए सोमवार के दिन। तो मई के महीने में ऐसा आपको दो या तीन सोमवार रिपीट करना है, आपको बड़ी मानसिक शांति मिलेगी। आपका मन कई बार उलझ जाता है छोटी छोटी बातों में, तो वो भी आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। अपनी जेब में इसको रखें और इसी के साथ साथ एक काम और करें कि सोमवार के दिन आप भगवान शिव पर पंचामृत जरूर चढ़ाया करें। पांच द्रव्यों का पंचामृत बनता है, घी, दूध, दही, शक्कर और जल मिला करके आप अपना पंचामृत बना लें और पंचा शहद, हाँ, पंचामृत बना करके शिव पिंडी पर ओम सोमाय नमः, ओम चंद्राय नमः या भगवान शिव के 108 नाम जपते रहें और वो धार बांधकर थोड़ा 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 चढ़ाते रहें। बहुत ही अच्छा आपको लाभ मिलेगा। आप करके देखें। सोमवार के दिन मस्तक के ऊपर श्वेत चंदन का तिलक लगाएं, क्या बोल करके, ओम चंद्राय नमः। मानसिक शीतलता, मानसिक शांति आपको प्राप्त होगी। और यदि आपके पास मोती की माला हो या स्फटिक की माला हो, सोमवार के दिन उस माला को जरूर पहना करें। सफ़ेद कपड़े, सफ़ेद शर्ट या कुछ भी ऐसा सोमवार के दिन पहनने से आपके चंद्र मजबूत होंगे, आपका मन मजबूत होगा, आपके ग्रह मजबूत होंगे, आपको लाभ मिलेगा। चौदह मुखी रुद्राक्ष भी आपको पहनना चाहिए, या एक सौ चौदह मुखी पहनना चाहिए, या नौ मुखी के तीन रुद्राक्ष पहनने से भी आपको चांदी में पहने तो विशेष लाभ मिलेगा। अंबिका यंत्र घर में रखें या दुर्गा वीसा यंत्र घर में रखें, उसकी पूजा करें, उससे भी आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। साथ ही हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के समस्त उपाय बताए हैं। हो सकता है आपके घर में मित्र में किसी की कोई और राशि हो तो वो भी अपनी राशि सुने और उनके उपाय करके वो भी लाभ लाभान्वित हो सकते हैं। चलिए, आप सब स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
विश्वे देवा।